हाय फ्रेंड, आज हम आलू मटर की भुजिया की रेसिपी लेके आए हैं।
यहाँ
पर हमने तीन से चार आलू लिया है और साफ़ पानी से धोकर छोटे छोटे टुकड़ों में कटोरी मटर लिया है।
एक कर लिया।
इसको भी साफ़ पानी से धो, बड़ा प्याज लिया था और तीन से चार मिर्चा लिया था।
एक
प्याज को छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और मिर्चा को लंबे लंबे टुकड़ों में कट कर लिया है। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे।
अब हम यहाँ
पर तीन से चार बड़े चम्मच सरसों का तेल लेंगे। एक चम्मच हम राई डालेंगे। राई थोड़ा चटक जाए। एक चम्मच जीरा डालेंगे। यहीं पर हम प्याज और मिर्चा डाल देंगे। यहीं पर हम आलू भी डाल देंगे। मटर डालेंगे। मिक्स कर लेंगे। के लिए अब इसको ढक देंगे। अब खोल के चेक करेंगे कि आलू कितना हुआ है। अभी थोड़ी देर और पकेगा आलू और मटर। दस मिनट के लिए और ढकेंगे और बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे। हम इसको खोल के चेक करेंगे।
देख सकते हैं हमारा आलू 50 परसेंट फ्राई हो चुका है।
आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच किचन किंग मसाला, आधा चम्मच चिकन मसाला, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच रेड चिली पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। इसको मिक्स कर लेंगे। पाँच मिनट के लिए और ढकेंगे इसको। अब हम इसको खोल के चेक करेंगे। आप देख सकते हैं कि इसका कलर कितना अच्छा निकल के आया है। आलू का भुजिया ये बन के तैयार हो चुका है। तो धनिया के पत्ते ऐड करेंगे। आलू मटर की भुजिया बनकर तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हैं ये देखने में कितना <laughs> बच्चों के टिफ़िन के साथ भी ये बहुत लाजवाब लगता है। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.